तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें उन्नीस सौ बहत्तर का वक्त दिखाया जाता है, जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि दो बच्चे आपस में कंचे खेल रहे होते हैं। अब इसी खेल के दौरान इन दोनों बच्चों का एक कंचा सामने वाले फ्लैट के सामने चला जाता है और वहाँ पर इनका जाना सख्त मना था, जिसके बाद हम देखते हैं कि इन दोनों में से एक बच्चा अपने कंचे को लेने के लिए उस फ्लैट के अंदर चला जाता है और वह उस रूम में घुसने के बाद देखता है कि उसके सामने रूम में एक चेयर पर एक बूढ़ी औरत बैठी होती है और उसी की चेयर के पास इन बच्चों का कंचा भी होता है। अब हम देखते हैं कि बच्चा कैसे भी बहुत हिम्मत करके उस बूढ़ी औरत के पास से वो कंचा उठाने की कोशिश करता है और जैसे ही वो बच्चा वो कंचा उठाने वाला होता है, वैसे ही वो बूढ़ी औरत उसे पलट कर देख लेती है। और यहाँ पर हम जान पाते हैं कि उस बूढ़ी औरत का चेहरा बहुत ही डरावना था, जिसे देखकर वो दोनों बच्चे बहुत डर जाते हैं, जिसके बाद वो बच्चे चीखते चिल्लाते हुए इस फ्लैट से भाग निकलते हैं। अब इसके बाद हमें उन्नीस सौ छिहत्तर का वक्त दिखाया जाता है, यानी चार साल बाद, जहाँ पर हम देख पाते हैं कि एक गाँव की फैमिली जो कि अपना पूरा गाँव का घर बेचकर इसी फ्लैट में रहने के लिए आया था। यहाँ पर इन सारे लोगों के ग्रैंडफादर भी हैं जिनका नाम फेरमिल होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक लड़की होती है जिसका अपने गाँव वाले बॉयफ्रेंड की बहुत याद आती है, लेकिन वो खुद को ये सोचकर संभाल लेती है कि उसे आगे चल के एयर होस्टेस बनना है, इसीलिए उसे शहर में रहना होगा। अब इसके बाद यहीं पर हम पैरो को देखते हैं, जिसे अपने सामने वाले फ्लैट में एक बहुत ही खूबसूरत लड़की दिखाई देती है, जो कि एक लेटर के ज़रिए उसे अपना नाम क्लियरा बताती है। अब इसी परिवार के हम एक लड़की को देखते हैं जो कि रात होने के बाद अपने ग्रैंडफादर को गुड नाइट बोलने के लिए जाती है, लेकिन उसके ग्रैंडफादर उसे कहीं नहीं मिलते, इसीलिए उन्हें दूसरे रूम में देखने के लिए चली जाती है। लेकिन तब तक राइफल के रूम का डोर खुद ब खुद बंद हो जाता है। अब वो रूम के नीचे से झांकती तो उसे उस डायन के पैर नजर आते हैं, जिसकी वजह से वो डर के मारे चिल्लाना शुरू कर देती है, जिसकी आवाज़ सुनने के बाद मनोलो वहां पर आ जाता है। मनोलो गेट खोलता है तो सारे लोग देखते हैं कि राइफल बाहर खिड़की से जंप करने की पोजीशन पर था। तब मनोलो बड़े ही आराम से अपने बेटे को गिरने से बचाता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये सारे लोग एक हादसा समझकर इस बात को भुला देते हैं। अब अगली सुबह हम देखते हैं कि मनोलो और कंडीला अपनी न्यू जॉब के लिए निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एम्पारो राइफल को किसी से बात करते हुए देखती है, लेकिन वहां पर उसके भाई के सिवा कोई भी मौजूद नहीं होता है और इतने में उसके ग्रैंडफादर भी घर से बाहर निकल जाते हैं, जिन्हें लेने के लिए एम्पेरो घर से बाहर जाती है। अब हम देखते हैं कि राइफल किचन में बिल्कुल अकेला था, तभी उसे स्टार्ट वाला कंचा नजर आता है और राइफल उस कंचे को लेने के लिए उसके पीछे पीछे जाने लगता है और वो इस तरीके से उसी बूढ़ी औरत वाले रूम तक चला जाता है और यहाँ उसके पहुंचते ही वो टीवी खुद ब खुद ऑन हो जाता है। यहाँ पर राइफल काफी डर जाता है, लेकिन तब तक उसके सामने एक खतरनाक पंजा आकर उसके मुंह को जकड़ लेता है। दूसरी तरफ हम एम्पारो को देखते हैं जो कि अपने ग्रैंडफादर को वापस लेकर आ रही थी और यहाँ पर पहुंचने के बाद उसे पता चलता है कि उसका छोटा भाई उसके रूम से गायब है। अब इसके कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि राइफल के गायब होने की खबर पुलिस को भी बताई जाती है। पुलिस के जाने के बाद हम देखते हैं कि एम्पायरों को अपने सामने वाले रूम से अपने छोटे भाई की चिल्लाने की और मदद मांगने की आवाज़ सुनाई देती है। अब हम देखते हैं कि एम्पायरो ऐसा होते हुए देखकर वो पूरे परिवार के साथ उस रूम के डोर को तोड़कर अंदर घुस जाती है और ये सारे परिवार के मेंबर्स अलग अलग रूम में उसको ढूंढने लगते हैं। हम देखते हैं कि एम्पारो जिस रूम में जाती है वहां पर उसे एक पर्दे के पीछे अपने भाई का शैडो दिखाई देता है।
अब जब वो जाकर उस पर्दे को हटाती तो उसके पीछे खतरनाक बूढ़ी औरत होती है, जो कि बहुत डरावनी थी। अब उसे देखने के बाद एम्पारो बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर देती है, जिसके बाद उसकी फैमिली फ़ौरन आकर उसे बचाने लगती है। अब अगले दिन हम पेपे को देखते हैं, जिसे एक दिन सामने वाली लड़की फिर से खत भेजती है, जिसमें लिखा था कि अगर तुम अपने छोटे भाई रेफेल के बारे में जानना चाहते हो तो मुझे आकर बेसमेंट में मिलो। अब इतना पढ़ते ही पेपे बेसमेंट में चला जाता है, जहाँ पर क्लियरा उसके काफ़ी करीब आने की कोशिश करती है, लेकिन पेपे शीशे में देख लेता है कि वो क्लियरा नहीं बल्कि वही बूढ़ी औरत है, जिसके बारे में एम्पायरो ने उसे बताया था, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा डर कर फुल स्पीड में वहाँ से भाग निकलता है। दूसरी तरफ़ एम्पायरो को पता चलता है कि वो अपने गाँव वाले बॉयफ्रेंड के बच्चे की माँ बनने वाली है, लेकिन यहाँ पर बड़ी बात यह थी कि उसके पीठ पर लंबे नाखून के निशान भी थे, जिसके बाद अब वो किचन में जाने लगती है, लेकिन किचन में जाने वाले मिरर से वो देखती है कि वो डायन उसी किचन के अंदर ही मौजूद थी, और तभी एम्पायरो बहुत हिम्मत करके गेट खोलती है। तब वहाँ पर उसके उसे ग्रैंडफादर नज़र आते हैं, जो कि उसी चुड़ैल से पूरी तरीके से पोजेस हो चुके थे। यहाँ पर एम्पायरो काफ़ी डरने लग जाती है, लेकिन उसके ग्रैंडफादर तभी उसे बताते हैं कि राफेल उसी बराबर वाले फ्लैट पर मौजूद है, और यह सुनते हुए फ़ौरन वो दौड़ते हुए उसी फ्लैट में जाने लगती है, जहाँ पर उसे एक बहुत बड़ी घड़ी के अंदर से उसका हाथ नज़र आता है, जिसके बाद अब वो उस घड़ी को तोड़कर अपने भाई को उसमें से निकाल लेती है और उसे फ़ौरन अपने फ्लैट के अंदर लेकर आती है। जिसके बाद अब हम देखते हैं कि पूरी फैमिली के साथ यहाँ पर पैरानॉर्मल एक्टिविटी होने लगती है, जिसकी वजह से वो पूरी फैमिली आधी रात को ही फ्लैट छोड़कर किसी होटल में जाने की लगती है। अगली सुबह हम देखते हैं कि मनोलो अपना फ्लैट बेचने के लिए बैंक में जाता है और यहाँ पर इन्हें पता चलता है कि जब तक वो लोग पूरा लोन नहीं भर देते तब तक वो अपना फ्लैट नहीं बेच सकते। अब इसका मतलब ये था कि इन्हें मजबूरी में इसी फ्लैट में रहना पड़ेगा। अब इसके बाद ये सारे लोग वापस अपने फ्लैट में आ जाते हैं और यहाँ पर इन्हें एक सुजाना नाम की औरत के बारे में पता चलता है, जिसके बाद अब ये लोग सुजाना नाम की औरत से मिलने के लिए उसके पास जाते हैं और वहाँ जाने के बाद उन लोगों को कुछ गहरे राज सुनने को मिलते हैं। यहाँ पर सुजाना बताते हैं कि पहले वो उसी का फ्लैट था जिसमें वो अपनी बहन क्लियरा और अपने पेरेंट्स के साथ रहती थी। यहाँ पर वो ये भी बताते हैं कि क्लियरा एक लड़का था जिसे लड़की बनने का बहुत ज़्यादा शौक था। यहाँ तक कि एक बार उसने बेसमेंट में एक लड़के के साथ रिलेशन बनाने की कोशिश की थी, इसीलिए उसके पेरेंट्स ने उसे बड़ी सजा के अंतर्गत लेते हुए उसे घड़ी के अंदर बंद कर दिया, लेकिन उसके बाद भी वो नहीं सुधरा और वो लड़कियों के जैसे मेकअप और कपड़े भी पहनने लगा और यहाँ तक कि उसने माँ बनने की ख्वाहिश भी रख ली। अब उसकी ऐसी हरकतें देखने के बाद उसके पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा और उनकी काफ़ी बेइज्जती हो जाती है, जिसकी वजह से वो दो लोग सुसाइड कर लेते हैं। अब सुजाना इस हादसे का जिम्मेदार क्लियरा को मानती है, इसलिए उसने उसको मिलासाना थर्टी टू में अकेला छोड़ दिया और वहाँ से वो दूसरे घर में शिफ्ट हो जाती है और काफ़ी टाइम के बाद क्लियरा वहीं पर मार जाता है और उसकी रूह वहीं पर आज भी कैद है। इसलिए उसने पेपे से बेसमेंट में रिश्ता बनाने की कोशिश की थी और रेफेल को ले जाकर घड़ी में बंद कर दिया था। अब उसने रेफेल को इसलिए वापस कर दिया क्योंकि उसे पता चल चुका था कि एम्पायरो प्रेग्नेंट है और उसे अब एम्पायरो के पेट में पल रहा बच्चा चाहिए था। अब इतना जानते ही एम्पायरो फौरन अपने फ्लैट में भागती है। वहाँ पर वो जाकर देखती है कि इन्वेस्टिगेशन काफी तरीके से उसके अंदर प्रोसेस्ड हो चुकी है और उसके अंदर क्लियरा की आत्मा आ चुकी है, जो कि रेफेल को मारने के लिए आगे बढ़ रही थी। यहाँ पर एम्पायरो अपने छोटे भाई को बचाना चाहती थी, इसलिए वो अपने पीठ पर नोकदार हथियार रखती है और वो कहती है कि क्लियरा, मैं जानती हूँ तुम्हें मेरा बच्चा चाहिए और अगर तुमने मेरे भाई को कुछ किया तो मैं इस बच्चे को भी मार दूंगी। और यहाँ पर एम्पायरो का ये प्लान भी कामयाब हो जाता है, जिसके बाद अब क्लियरा राफेल को नहीं मारती और वो रोने लगती है, लेकिन तब तक एम्पायरो का फादर मौका उठाकर लोला को लेकर खिड़की से जंप कर देता है।
लेकिन यहाँ पर लोला मनोलो के ऊपर गिरती है और वो भी बेहोश हो जाती है। लेकिन यहाँ पर मनोलो मर जाता है। यहाँ पर मनोलो के मरने से उनकी फैमिली का ये फ़ायदा होता है क्योंकि मनोलो का लाइफ इंश्योरेंस था, जिसके बाद अब उनके लाइफ इंश्योरेंस के पैसे उन्हें मिल जाते हैं और वो फैमिली फ्लैट खाली करके सीधा अपने गाँव चली जाती है। इसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं एंड हो जाता है, लेकिन पोस्ट क्रेडिट सीन में ये दिखाया जाता है कि उस फ्लैट की चेयर अभी भी हिल रही होती है, जिससे हम जान पाते हैं कि क्लेरा की आत्मा अभी भी वहीं पर है और अब वो अपने अगले शिकार का इंतज़ार कर रहा है।